दोस्तों, आज हम लोग ये वाली texture हम लोग सीखेंगे। ये दोस्तों, ये texture बहुत ही शानदार होने वाली है। ये texture हमने wall पुट्टी में बनाई है, तो आप सोच सकते हैं ये texture कितनी सस्ती होने वाली है और जितनी सस्ती होने वाली है उतनी ही बड़ी बड़ी texture को टक्कर देने वाली होगी, महंगे महंगे texture को टक्कर देने वाली होगी। देखिए दोस्तों, कितनी शानदार ये texture लग सकती है। इसको आप छत पे बना सकते हैं घर के, या आप दीवार पे बना सकते हैं, आप ये texture कहीं पे भी बना सकते हैं। देखो दोस्तों, तो वीडियो की शुरुआत करते हैं दोस्तों। ये है asian paints की wall पुट्टी है। आप चाहे तो बिरला की भी ले सकते हैं, आप नेरोलेक्स भी ले सकते हैं, आप जेके भी ले सकते हैं। आप कोई भी wall पुट्टी ले लीजिए और इसके अंदर आप पानी मिला के इस तरह से बना लीजिए। आप चाहे तो आप ये wall पुट्टी मशीन से भी बना सकते हैं और ये ब्लेड से मैंने अप्लाई कर दी है। आप इसी प्रकार आप दीवार पे अप्लाई कर दीजिए। दोस्तों, मैंने एक, एक सैंपल बनाने के लिए प्लाई के टुकड़े पे बनाई है, लेकिन आप दीवार पे बना सकते हैं। देखिए, एक गुरु माला पे एक पुट्टी ले लीजिए और दूसरी गुरु माला से इस तरह से पंच कर लीजिए। जैसे मैं पंच कर, बस इसी गुरु माला से आप पंच करते हुए चले जाइए। एक गुरु माला पे आपको एक पुट्टी ले लेनी है और दूसरी गुरु माला से उसको टच करके इस, इस तरह से आप दीवार पे अप्लाई कर सकते हैं। मैंने एक सैंपल बनाने के लिए प्लाई पे ही अप्लाई की है। आप दीवार पे या छत पे आप कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं। एक बेडरूम के अंदर बेड के पीछे अगर इस तरह की texture बनाओगे तो बहुत ही शानदार लगेगी दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये वीडियो केवल आठ मिनट की होने वाली है, लगर लेकिन दोस्तों आपने ये आठ मिनट पूरी वीडियो देख ली, स्किप नहीं की, तो आपको मैं चैलेंज देता हूँ, ये ये texture आप कहीं पे भी बना सकते हैं, चाहे आप पेंटर हो या पेंटर ना हो, ये texture बड़ी आसानी से आप बना सकते हैं। गुरु माला से पुट्टी अप्लाई, देखो इस तरह से आप अप्लाई करते हुए चले जाइए और design आपके सामने बनते हुए नज़र आएगी। तो देखो दोस्तों, आप थोड़ी सी भी वीडियो को स्किप ना करिए और पूरी वीडियो देखिएगा। फिर मैं चैलेंज देता हूं, आप कैसे भी ये texture बना सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह की वीडियो मेरे चैनल पे आती रहती है और ऐसी ही वीडियो सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और लाइक करना, कमेंट करना और हाँ जी हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल करना ताकि मैं जब भी नई वीडियो डालूँ आपके सामने नोटिफिकेशन आती जाए। साठ नंबर का पट्टे वाला पेपर है, मैंने इस फर्मे में लगा के इस तरह से घिस दिया है। चाहो तो आप पट्टे वाला पेपर हाथ से भी घिस सकते हो और बहुत दबा के नहीं घिसना है, हल्का हल्का घिसना है, वरना ज़्यादा दबा के आप घिसोगे तो ये design मिट जाएगी। देखिए दोस्तों, इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता आपको घिसना है। मैंने वीडियो लंबी ना हो जाए इसीलिए मैंने थोड़ी वीडियो फास्ट कर दी है।
देखो देखो इसी इसी तरह आपको इस प्रकार पुट्टी को घिसना है, जैसे मैं घिस रहा हूँ। तो अगर इस तरह से घिसेंगे फिर पाउडर को ये सूखा बरस से आपको झाड़ देना है। जैसे मैं पाउडर को सफाई कर रहा हूँ इसी प्रकार आपको भी सफाई कर देनी है दोस्तों। तो दोस्तों बहुत ही शानदार ये आज का texture होने वाला है, पूरी वीडियो देखिएगा। फिर मैंने वाटर बेस प्राइमर अप्लाई किया है, water base royal base coat primer मैंने अप्लाई किया है। आप चाहो तो कोई भी प्राइमर अप्लाई कर सकते हैं। ये है royal का बेस कोट, ब्लैक वाला बे, बेस कोट है, royal luxury immersion base coat है ये। मैंने ये ब्लैक में लिया है। आप इसमें से थोड़ा सा पानी मिला के इस तरह से बना लेना है जैसे मैंने बनाया है। देखिए एकदम आसान है दोस्तों। इसी तरह से आप पानी मिला के royal बेस कोट को बना लीजिए। आप चाहो तो नेरोलैक का या कोई भी आप ले सकते हैं अपना मनपसंद। आप अगर चाहो तो ब्लैक की जगह और कोई भी बेस कोट मार सकते हैं। मैंने इसको बेस कोट और कॉपर का combination बना के बनाया है दोस्तों। इसी प्रकार आप बरस से अप्लाई कर दीजिए जैसे मैं अप्लाई कर रहा हूँ। चाहो तो आप रोलर से भी ये बेस कोट colour अप्लाई कर सकते हैं। आपको जैसा अच्छा लगे वो हिसाब से आप मार सकते हैं। देखिए दोस्तों दो हाथ इस तरह से लगा देना है। फिर देखिए ये दोस्तों royal प्ले का टॉप कोट है। ये royal प्ले मेटालिक मैंने ये लिया है। आप चाहो तो royal ग्लिटर भी ले सकते हैं। मैंने royal प्ले का मेटालिक लिया है, इसको इस तरह से पंच के पंच के साथ लगाया है। ये वही पंच है जो कुर्सी में, गाड़ियों की सीट में लगता है, वो गड्ढे में लगता है, वही पंच है। उसको मैंने भिगा के निचोड़ दिया है। फिर इस तरह से मैंने ये कॉपर colour के ऊपर लेके इस तरह से अप्लाई कर दिया हूँ। जैसे आप भी इसी तरह से कर सकते हैं। देखो दोस्तों एक ही बार ध्यान से वीडियो देखनी है, फिर चाहे आप कैसे भी हो, आप पेंटर हो या पेंटर ना हो, ये texture आप बना सकते हैं। देखो दोस्तों स्वागत है मेरे इस चैनल पे जिसका नाम है, चैनल का नाम है smart texture. और आज मैं आपको सिखा रहा हूँ ये वाली texture जो आप कहीं पे भी निकाल सकते हैं। बहुत ही शानदार और लगती है ये दोस्तों। आप कहीं भी ऑफिस के ऊपर अंदर में एक दीवार पर मार दीजिए, या फिर बेड लगा, बेडरूम के अंदर बेड के पीछे मार दीजिए, या फिर छत पे सीलिंग पे पीओपी बनी है उसका पट्टे भी बना देंगे तो बहुत ही शानदार लगने वाली है दोस्तों।
इसी प्रकार आपको ये texture बनाना है जैसे मैं बना रहा हूँ। एक बार वीडियो देख लेने के बाद आप कभी भी कहीं भी, भी ये texture बड़ी आसानी से बना सकते हैं दोस्तों। देखो दोस्तों, मेरे चैनल को आप लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें ताकि मैं और मोटिवेट हो जाऊं और अच्छी अच्छी वीडियो लाने की कोशिश कर, करता रहूँगा। देखिए दोस्तों, मैंने पहले चार महीने तक कोई वीडियो नहीं डाली थी, फिर अभी अभी वीडियो डालना शुरू किया है और आप बहुत ही सारा आप कमेंट कमेंट करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, इसी इसीलिए मैं मोटिवेट होके आपके सामने इसी तरह से वीडियो लाता रहूँगा। देखिए दोस्तों, आप ये को टॉप कोट लग लग जाने के बाद कितनी शानदार लग रही है, आप देख सकते हैं वीडियो में कितनी शानदार और मनमोहक लग रही है। देखिए दोस्तों, मैं नज़दीक से दिखाता हूँ कैसे लगती है। आप ये छत पे, ऑफिस में, ये कहीं पे भी ये texture बना सकते हैं। आप चाहो तो किचन के अंदर बिना टाइल्स लगाए ये texture बना दो ना तो बहुत ही शानदार लगेगी दोस्तों। फिर इसके ऊपर चमक लाने के लिए हम लोग टचवुड मारेंगे। देखिए दोस्तों, टचवुड कैसे मारते हैं ये देख लीजिए। आप ये टचवुड ले लीजिए, इसमें थोड़ा सा आप टर्पेंटाइन मिला दीजिए, फिर इस तरह से आप अप्लाई कर दीजिए। मैंने सैंपल ही बनाया था इसीलिए मैंने इसमें टर्पेंटाइन नहीं मिलाया है। आप चाहो तो एक लीटर के अंदर 100 एम एल तक आप टचवुड टचवुड के अंदर 100 एम एल तक टर्पेंटाइन मिला सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस तरह से आपको अप्लाई करना है जैसे मैं अप्लाई कर रहा हूँ। फिर ये टचवुड लगाने के बाद बड़ी शानदार चमक आ जाएगी, जैसे पॉलिश हुआ है ऐसे लगेंगे। और आप ये texture के ऊपर कहीं भी धूल मिट्टी पड़े तो आप बरस से आसानी से झाड़ सकते हैं, क्योंकि इस पर टचवुड लगा है। टचवुड लगाने से इसके ढील धूल मिट्टी इस पर पकड़ेगी ही नहीं। देखिए दोस्तों, कितनी शानदार और कितनी बेहतरीन design बन के आपके सामने नज़र आएगी। और इसी तरह design देखने के लिए, texture देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर ऑल करें, ताकि मेरी जब भी मैं नई वीडियो डालूँ तो आपके सामने नोटिफिकेशन आ जाए। दोस्तों, ये texture बनाना ना बहुत आसान है, लेकिन texture बनाते हुए वीडियो डालना, वीडियो शूट करना बहुत ही मुश्किल है दोस्तों। इसी तरह से मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। आप येलो बेस कोट और वाइट टॉप कोट रखोगे तो इस प्रकार की texture लगेगी दोस्तों, कितनी शानदार लग रही है। येलो बेस कोट और वाइट टॉप कोट लगाओ तो इस प्रकार की यही design में इस प्रकार की texture लगेगी दोस्तों। देखो दोस्तों, कितनी बढ़िया texture लग रही है ना। इसी texture को आप गीले गीले में ही उंगली चला के फिर बे, बेस कोट में येलो colour लगाओगे तो इस प्रकार की texture लगेगी दोस्तों। एक ही texture में कितनी वेराइटी है देखो दोस्तों। इसी texture को आप टैप लगा के ब्रिक्स के आकार में बनाओगे और गोल्ड colour लगाओगे तो इस प्रकार की texture लगेगी दोस्तों।
खड़े में टैप लगा के आप थ्री लुक भी दे सकते हो इसी texture को। अगर आप ये सारी texture भी सीखना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर बताना और हमारे चैनल को लाइक और कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन ज़रूर ऑल करना ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके दोस्तों।